साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. इस समय बिहार की राजनीति में आनंद मोहन नाम के अपराधी ने बवाल मचा रखा है। एक शख्स जो एक जिलाधिकारी की हत्या की सजा काट रहा था, बाहर निकलने पर पोस्टर लग रहे हैं, सुस्वागतम शेरे बिहार। देश की राजनीति और मौजूदा लोकतंत्र के लिए एक काले अध्याय की तरह है। National Janmat इस पूरे घटनाक्रम को दो पहलू में देखता है। राजपूत, ब्राह्मण या भूमिहार जाति के लोग क्यों आज भी समाज सुधारक, लेखक, चिंतक, विचारक, ब्यूरोक्रेट्स या बड़े शिक्षाविद की बजाय किसी अपराधी को अपना रोल मॉडल क्यों मानते हैं? अगर ऐसा नहीं होता तो एक अपराधी को निकालने के लिए नीतीश और तेजस्वी की सरकार मजबूर ना होती। ये एक पहलू है। दूसरा पहलू है पिछड़े और दलितों की राजनीति करने वाले राजनेता जो सामाजिक न्याय का दम्भ भरते हैं, आज भी वो मानसिक तौर पर इन सवर्ण जातियों के माफियाओं और अपराधियों के गुलाम बने बैठे हैं। यही वजह है कि जब उनकी भी सरकार आती है तब भी सवर्ण माफियाओं का उत्तर प्रदेश या बिहार में बोलबाला रहता है। एक ऐसा शख्स जो अपने जीवन में 10 चुनाव में महज दो चुनाव जीता है, उन्नीस के बाद कोई चुनाव नहीं जीता, पिछले 16 साल से मतलब 2007 से जेल में है। उसकी पत्नी लवली आनंद उन्नीस सौ चौरानवे के बाद कोई चुनाव नहीं जीती, लेकिन इस परिवार को ऐसे प्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही है मानो राजपूत समाज का वोट बैंक इसकी जेब में पड़ा रहता हो। यही है सामाजिक न्याय के नाम पर राजनीति करने वाले राजनीतिज्ञों की मानसिक गुलामी। इसी वजह से शायद बीजेपी सांसद ब्रजभूषण शरण सिंह, धनंजय सिंह, ब्रजेश सिंह, विनीत सिंह या राजा भैया जैसे माफियाओं की खुले तौर पर मुखालफत करने की इनकी हिम्मत नहीं पड़ पाती, क्योंकि अंदर से भ्रम रहता है कि इनका वोट बैंक हमारे साथ है या अगले चुनाव में ये हमारी पार्टी से चुनाव लड़ सकते हैं। यही मौजूदा दौर में पिछड़े और दलितों के लिए सबसे बड़ा राजनीतिक कलंक है। उत्तर प्रदेश या बिहार में तमाम राजनीतिक दल जो पिछड़े और दलितों के हिमायती होने का दम्भ भरते थे, उन्होंने सामंती गढ़ों में फिर से किसी न एक किसी सामंती को स्थापित किया। बिहार में जो हो रहा है, क्यों नहीं नीतीश और तेजस्वी को यह नजर आया कि एक दलित आईएएस अधिकारी की हत्या का आरोप जिस शख्स पर है, अगर जेल मैनुअल में बदलाव करके उसको बाहर निकाला जाएगा तो दलित वोट बैंक हमसे छिटक सकता है। अपने वोट बैंक को अपना बनाने की बजाय ध्यान इस बात पर है कि 16 साल से जो शख्स जेल में है, जो पिछड़े दलितों का मुखर तौर पर विरोधी रहा, उसकी राजनीतिक शुरुआत ही आरक्षण के विरोध में हुई। लालू यादव का खुल करके विरोध किया था और इस शख्स ने 1980 में सवर्णों की एक सेना बनाई थी, क्रांतिकारी समाजवादी सेना। इस व्यक्ति का पूरा ट्रैक रिकॉर्ड जब आप खंगालते हैं तो पिछड़े दलितों का और आरक्षण का विरोधी के तौर पर एक सवर्ण नेता जो भूमिहार और राजपूतों को पिछड़े दलितों के खिलाफ एकजुट करने में लगा था, वो नजर आता है। अगर आनंद मोहन या इस जैसे किसी भी सामंती पर सामाजिक न्याय का ठेका लिए हुए पार्टियां दांव ना लगाएं तो इन जैसे शख्स का राजनीतिक वजूद छोड़िए, सामाजिक वजूद भी ना रह पाए। 1990 में पहली बार विधायक भी बना तो जनता दल से, और उसी के बाद आरक्षण, मंडल कमीशन और लालू यादव की मुखालफत करने लगा और सवर्ण नेता के तौर पर खुद को स्थापित करने लगा। उन्नीस सौ इक्यानवे में शरद यादव के खिलाफ मधेपुरा से चुनाव लड़ा, हारा। उन्नीस सौ चौरानवे में जरूर पत्नी लवली आनंद वैशाली सीट से चुनाव जीती। उन्नीस सौ पंचानवे में तीन सीटों से विधानसभा चुनाव लड़ा, तीनों से हारा। उन्नीस सौ छियानवे में लोकसभा का चुनाव लड़ा, हारा। उन्नीस सौ अंठानवे में अगर आरजेडी सहयोग ना करती तो शिवहर सीट से संसद नहीं पहुंच पाता, महज एक साल सांसद रहा। 1999 में बीजेपी से चुनाव लड़ा, हारा। 2000 में कांग्रेस से चुनाव लड़ा, हारा। 2004 में लोकसभा चुनाव लड़ा, हारा। 2010 में पत्नी लवली आनंद कांग्रेस से चुनाव लड़ी, हारी। 2014 में समाजवादी पार्टी से चुनाव लड़ी, हारी। यह है इनका राजनीतिक रसूख और वजूद। ऐसे शख्स के लिए नीतीश कुमार और तेजस्वी की जोड़ी ने सरकारी नियमों में जेल मैनुअल में बदलाव करते हुए वो क्लॉज हटा दिया, जिसमें कहा गया था कि अगर सरकारी सेवक या लोक सेवक की कोई हत्या करता है तो उसके अपराधी की सजा में छूट देने में 20 साल से पहले विचार भी नहीं किया जाएगा। मगर 16 साल की सजा बिता चुका था, चार साल अभी जेल में रहना था, लेकिन राजपूत वोट बैंक की गलतफहमी में सुशासन बाबू ने अपनी कलम से इजाजत दे दी कि आनंद मोहन जैसे अपराधी को, जिसने एक दलित आईएएस की हत्या करवाई थी, उसको जेल से बाहर निकाला जाएगा। हालांकि National Janmat ने इस बात की भी पुष्टि की जो आरोप बीजेपी लगा रही है कि आनंद मोहन की वजह से ही 26 अन्य कैदियों को भी जेल से बाहर निकाला गया। इन दोनों ही घटनाओं में कोई समानता नहीं है। वो कैदी वैसे ही निकले जैसे जेल मैनुअल के हिसाब से अच्छे आचरण के कारण या किसी अन्य वजह से कैदियों को रिहा कर दिया जाता है। एकमात्र मामला है लोक सेवक के मामले में आनंद मोहन का, मतलब नीतीश कुमार और तेजस्वी सरकार के उस फैसले के कारण अन्य कैदियों को बाहर नहीं निकाला गया। महज नियम में बदलाव से आनंद मोहन और उसके परिवार को फायदा हुआ है। यहां यह बताना भी जरूर है कि जिस राजनीतिक रसूख की बात की जाती है वो यही तथाकथित पार्टियां बढ़वाती हैं। जिस समय इस परिवार का पूरा राजनीतिक रसूख खत्म हो गया था, उस समय आरजेडी ने 2020 में शिवहर सीट से आनंद मोहन के बेटे को टिकट दिया और वो विधानसभा तक पहुंचा। अगर आनंद मोहन के बेटी की सगाई में मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम ना पहुंचे होते, अगर आनंद मोहन के विधायक बेटे चेतन को तेजस्वी यादव इतने भाव ना देते, तो कैसा राजनीतिक रसूख। अगर ये राजनीतिक दल इन रसूखदारों पर, इन अपराधियों पर, इन माफियाओं पर दाव लगाने की बजाय किसी सामान्य कार्यकर्ता को, जमीनी नेता को, समाज सुधारक पर इस तरह का दाव लगाएं और उसके घर दो चार बार चले जाएं, तो उसका भी रसूख किसी भी क्षेत्र में बुलंद हो जाएगा और वही नेता के तौर पर स्थापित हो जाएगा। मगर अफसोस, ये लोकतंत्र का काला अध्याय ही है कि किसी अपराधी को चार साल पहले जेल से इसलिए निकाला जाता है कि उसकी जाति का वोट बैंक उसके सहारे सामाजिक न्याय की बात करने वाले महागठबंधन को मिल सकता है। यहां यह ज्ञान देने की कोशिश मत करिएगा कि योगी आदित्यनाथ ने अपने केस वापस ले लिए थे, अपने गुरु चिन्मयानंद का केस वापस ले लिया था, तमाम अपराधियों और माफियाओं को प्रश्रय दे रहे हैं। वो तो ऐसा करेंगे ही, क्योंकि वहां मकसद दो जातियों के वर्चस्व को पुनर्स्थापित करना है। लेकिन सामाजिक न्याय की बात करने वाले, पिछड़े और दलितों के हिमायती होने का दम्भ भरने वाले राजनीतिक दल और राजनीतिक भी ये करेंगे तो इन समाजों का शोषण रुकने में सदियां लग जाएंगी। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।